हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Coconutladdu विदाउट घी, नो चाशनी और इजी क्विक recipe है और एकदम बढ़िया से आपके कोकोनट के लड्डू बनेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमने फ्रेश कोकोनट जो है हमारा वो आधा गट लिया है अभी और उसमें हमको एक गिलास दूध डालना है, पर मैंने अभी आधा डाल के उसको मिक्सर में हम अच्छे से बारीक कर लेंगे। यानी हमको आधा खोबरे का कोकोनट का फ्रेश कोकोनट का पाउडर चाहिए और उसमें आधा ग्लास दूध। अब बचा हुआ आधा ग्लास दूध मैंने अच्छे से मिक्सर में वापस से एक बार अच्छे से उसको पूरा साफ करके ये भी हमने पैन में डाल दिया। सिर्फ अभी हमने दूध और कोकोनट डाला है, फ्रेश कोकोनट का बारीक किस करके। आप कद्दूकस करके भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने एकदम मिक्सर में इसको अच्छे से पीस लिया, बारीक कर लिया। अब हमको हाई फ्लेम पे इसको चलाते हुए पकाना है और हमको ये जो दूध है इसको रड़ाना है, जो हमने एक गिलास दूध डाला। साथ ही में हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। जब भी इलायची पाउडर यूज़ बनाओ आप तो शक्कर के साथ बनाओ तो वो अच्छे से बन जाता है। अभी देखो हमारा दस ही मिनट में ये इतना गाढ़ा हो गया। हाई फ्लेम पे चलाते हुए पका रही हूँ। पंद्रह मिनट में आपके लड्डू रेडी हो जाएँगे। तो इजी recipe है और बहुत फटाफट से बन भी जाते हैं। अब मैंने एक गिलास दूध लिया था, इसलिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच सिर्फ शक्कर ली है। आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप उसमें दो से तीन चम्मच भी डाल सकते हो, बट परफेक्ट स्वीटनेस आएगा दो चम्मच आपकी शक्कर से। तो एक गिलास दूध तो दो, दो गिलास दो चम्मच शक्कर। अभी हम इसको अच्छे से पूरा रड़ाएंगे, कोई चाशनी वाशनी नहीं बनाई। अच्छे से सूख जाए जब पूरा दूध उसका, तब हम उसमें एक चम्मच जितना कटा हुआ बारीक बादाम डाल दिया। देखो हमने इसको चला चला के पंद्रह मिनट में हमारे ये लड्डू रेडी हो जाएंगे। हाई फ्लेम पे चला चला के बनाया मैंने। और अब इसको जब ये ठंडे हो जाए तब हम इसके लड्डू बना लेंगे। छोटे छोटे से लड्डू बना रही हूँ मैं, ज़्यादा बड़े भी नहीं ज़्यादा छोटे भी नहीं, मीडियम साइज़ के लड्डू। अब उसको हम सूखा जो कोकोनट पाउडर रहता है हमारा, उसके साथ में हम उसको रोल करेंगे जिससे उसको वो सुंदर दिखे। देखिए जब ठंडा हो मिक्सचर तभी उसके लड्डू बनाओ, एकदम गर्मा गर्म मत बनाइए, एकदम बढ़िया से लड्डू बन गए। अब हम इसको अच्छे से रोल करेंगे और इसमें हम लगाएंगे सजावट के लिए थोड़ा सा कटा हुआ बादाम। और हमारे बढ़िया से सुपर इजी Coconutladdu एकदम बढ़िया से पंद्रह मिनट में बिगर घी के बिगर चाशनी के तैयार है। तो ट्राई ज़रूर करें। recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। बहुत जल्दी से बन जाएगा। अभी आने वाली ग्यारस के लिए ये ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।